हेलो स्टूडेंट्स, मैं nikhil gupta स्वागत करता हूं आपका इस वीडियो में, जिसमें हम लोग 4.3 प्रश्नावली के प्रश्न संख्या 4 से आगे तक के सभी प्रश्न हल करेंगे। इससे पिछले वाले वीडियो में हम लोगों ने 3 क्वेश्चंस कंप्लीट कर लिए थे। पिछले वीडियोस के सभी के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आपने अगर नहीं देखे हैं तो वहां से देख सकते हैं। शुरू करते हैं चौथा क्वेश्चन। अब सभी क्वेश्चंस जो बचे हुए हैं, मतलब जो इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे, वो वर्ड प्रॉब्लम्स वाले क्वेश्चंस हैं। मतलब आपको समीकरण पहले बनानी पड़ेगी, फिर उसको हल करना पड़ेगा। तो काफी अच्छे क्वेश्चंस होते हैं और एग्जाम के हिसाब से मोस्ट इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है ये। मतलब ये क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं एग्जाम के हिसाब से, इस तरह के प्रश्न। शुरू करेंगे। चौथा वाला है, 3 वर्ष पूर्व रहमान की आयु का व्युत्क्रम और अब से 5 वर्ष पश्चात आयु के व्युत्क्रम का योग 1/3 है, उसकी वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। तो आयु वाले प्रश्नों में वैसे तो मैंने आपको बोला था कि टेबल बना करके करो, लेकिन यहाँ सिंगल बंदा है, सिर्फ एक ही बंदा है रहमान, दूसरा कोई है नहीं, तो टेबल बनाने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट ही हो जाएगा काम। तो आप क्या लिखोगे, जो चीज प्रश्न में पूछी जाए उसको आप एक्स मानते हो, उसकी वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। फिर इसका मतलब यह हो गया कि माना रहमान की वर्तमान आयु एक्स वर्ष है। तो वर्तमान आयु तो हम टेबल में लेते थे, उसके अलावा टेबल में क्या क्या लेते थे, किस किस की बात चल रही है वो देखो। 3 वर्ष पूर्व आयु लेंगे और 5 वर्ष पश्चात आयु लेंगे। तो रहमान की, आप यहां लिखोगे कि रहमान की, रहमान की 3 वर्ष पूर्व आयु कितनी होगी भाई। आज अगर x है तो 3 साल पहले, पहले कितनी थी, x माइनस 3 वर्ष थी। आज अगर x है आयु तो 3 साल पहले 3 कम कर दो और 5 साल बाद 5 बढ़ा दो, x प्लस 5 हो जाएगी। तो आप यहां लिखोगे रहमान की 5 वर्ष पश्चात आयु, 5 वर्ष पश्चात आयु में 5 वर्ष बाद में आप 5 जोड़ दोगे तो x प्लस 5 वर्ष हो जाएगा। ठीक है, यहां तक हमने कर लिया। अब इसके आगे समीकरण बनाने की बात है, ध्यान से देखेंगे, आराम से समीकरण बन जाएगा। 3 वर्ष पूर्व रहमान की जो आयु है, मतलब इसकी बात चल रही है, उसका व्युत्क्रम लो। व्युत्क्रम का मतलब होता है ऐसे लिखना, ये हो गया व्युत्क्रम एक बटे एक्स माइनस तीन, ठीक है। और अब से 5 वर्ष पश्चात जो आयु है उसका व्युत्क्रम लो और फिर उसका जोड़ दो, इसका भी व्युत्क्रम लेकर के जोड़ो x प्लस 5 का, और वो किसके बराबर है, एक बटे तीन के। तो 3 वर्ष पूर्व रहमान की आयु का व्युत्क्रम और अब से पांच वर्ष पश्चात आयु के व्युत्क्रम का योग एक बटे तीन है, ये इसने बोला है। वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए, x निकालना है, समीकरण यहां से बनेगी। अब हमने लास्ट लेक्चर में भी डिस्कस किया था, सेम इस तरह की एक समीकरण थी जिसमें हम लोगों ने एलसीएम लेकर के उसको आगे हल किया था, तो इसमें भी एलसीएम लेके ही हल करेंगे। देखो शुरू कर रहा हूं मैं एलसीएम लेने का काम। यहां पर आप लिखोगे x माइनस तीन और x प्लस पांच, ये एलसीएम आ जाएगा। तो यहाँ x प्लस पांच प्लस में x माइनस तीन और बराबर में एक बटे तीन। थोड़ा हल कर लेते हैं। X और x मिलकर के दो एक्स हो जाएगा और पांच में से तीन जाएगा तो दो बचेगा प्लस का। नीचे आप दोनों को गुणा कर लो आपस में, x गुणा x हो जाएगा x की घात दो, x गुणा पांच हो जाएगा पांच एक्स, माइनस का तीन एक्स और माइनस का पंद्रह हो गया ये, बराबर में कितना आ रहा है एक बटे तीन। ठीक है, अब यहां पर इस तीन को इधर ले लो, इसको उधर लेंगे, लेकिन उससे पहले इस माइनस का पांच एक्स और माइनस के तीन एक्स को दो एक्स लिख दूं मैं, तो ये दो एक्स प्लस में दो बटे में एक्स स्क्वायर और ये हो गया दो एक्स और ये माइनस का पंद्रह बराबर में एक बटे तीन चल रहा है। तीन को इधर ले लें आप, तो तीन इधर आएगा तो तीन दूना छह एक्स प्लस तीन दूना छह बराबर में ये उधर, तो x की घात दो प्लस में दो एक्स माइनस में पंद्रह। ठीक है, x की घात दो को तो इधर ला करके हम ऋणात्मक कर नहीं सकते, हमें इन दोनों को ही उधर ले जाना पड़ेगा। इन दोनों को अगर आप उधर लेके जाओगे तो क्या बनता है, इधर तो जीरो हो जाएगा, x की घात दो प्लस में दो एक्स माइनस में पंद्रह माइनस का छह एक्स और माइनस का छह, तो ये बच गया x की घात दो माइनस का प्लस का दो एक्स और माइनस का छह एक्स हो गया माइनस का चार एक्स। ठीक है, माइनस का पंद्रह और माइनस का छह हो गया माइनस का इक्कीस और बराबर में जीरो। ये हमारी समीकरण बन गई द्विघात, जिसको हम आगे अब हल कर सकते हैं। अब आगे इसको सॉल्व कर लो बस। तो मेन काम था ये लिखना सबसे पहले तो, उसके बाद इसका एलसीएम लेके यहां तक पहुंचना। अब इसके बाद हल करने का तो हमने पचासों क्वेश्चंस किए हैं, मेरे ख्याल से आपको कहीं दिक्कत नहीं आएगी। आप चाहो तो गुणनखंड विधि लगाओ, चाहो तो पूर्ण वर्ग विधि लगाओ, चाहो तो श्रीधराचार्य सूत्र लगाओ, जो आपको उचित लगे आप यहां पर लगाओ और आंसर निकाल लो, सबसे सेम आंसर आएगा। मैं यहां पर फिलहाल श्रीधराचार्य वाला तो नहीं, मैं यहां गुणनखंड विधि लगा रहा हूं, उससे जल्दी आंसर आ जाएगा, तुरंत बन जाएगा। तो यहां पर देखो गुणनखंड विधि में क्या करना है आपको, जोड़ने या घटाने पर हमें चाहिए माइनस का चार और गुणा करने पर हमें चाहिए माइनस का इक्कीस। तो गुणा करने पर इक्कीस कब कब आता है, इक्कीस आता है दो, एक ही केस में आता है इक्कीस, तो सात गुणा तीन करने पर ही इक्कीस आता है। हमें माइनस का इक्कीस चाहिए तो दोनों में से एक चीज माइनस की हो जाए, तो माइनस का सात ले लेंगे और प्लस का तीन ले लेंगे, उससे माइनस का चार भी बन जाएगा, हमारे दोनों काम हो गए। तो अगर मैं इसको इधर हल करूं तो ये लिखा जाएगा x की घात दो माइनस का चार एक्स, माइनस के चार एक्स की जगह मैं ये लिख रहा हूं माइनस का सात एक्स और प्लस का तीन एक्स और माइनस का इक्कीस बराबर में जीरो। आप सीधा इन दोनों में से कॉमन ले लो, पहले दो में से, पहले तो इन दोनों में से कॉमन लोगे, उसके बाद इन दोनों में से कॉमन लोगे तो इन दोनों में से x कॉमन आ रहा है, x माइनस सात बन जाएगा। इन दोनों में से तीन कॉमन आ रहा है, x माइनस सात अगेन बराबर में जीरो, बचेगा क्या, x माइनस सात और x प्लस तीन बराबर में जीरो। तो यहां से x माइनस सात बराबर जीरो और x प्लस तीन बराबर जीरो, x का मान आ गया सात के बराबर और x का मान आ गया माइनस तीन के बराबर। अब भाई x क्या है, x रहमान की वर्तमान आयु है, आयु ऋणात्मक नहीं हो सकती, आयु तो धनात्मक ही आएगी। तो रहमान की वर्तमान आयु कितनी आ गई, सात वर्ष। ये फाइनल आंसर आ गया। इस तरह से हल करते हैं। अगला देखो, फिफ्थ क्वेश्चन है, एक क्लास टेस्ट में शेफाली के गणित और अंग्रेजी में प्राप्त किए अंकों का योग तीस है। यदि उसको गणित में दो अंक अधिक और अंग्रेजी में तीन अंक कम मिले होते तो उनके अंकों का गुणनफल दो सौ दस होता। उसके द्वारा दोनों विषयों में प्राप्त किए अंक ज्ञात कीजिए। दोनों विषयों में प्राप्त किए अंक ज्ञात करने हैं तो ऐसा जरूरी नहीं है कि आप एक को x और एक को y लो, आप डायरेक्ट भी कर सकते हो। एक को x ले सकते हो, दूसरे को 30 माइनस एक्स ले सकते हो, क्योंकि दोनों का टोटल 30 दे रखा है, दोनों का टोटल 30 है और एक को अगर x मिल गए एक सब्जेक्ट में तो दूसरे सब्जेक्ट में कितने मिलेंगे, 30 में से x हटा लो, जो बचे वो दूसरे सब्जेक्ट में मिलेंगे। तो डायरेक्ट आप मान सकते हो यहाँ पर। तो मैं लिखता हूं यहाँ पर, हल शुरू कर रहे हैं हम लोग। किसी एक सब्जेक्ट के मान लो आप, जैसे गणित में मान लो आप, माना शेफाली ने गणित में x अंक प्राप्त किए, गणित में x अंक प्राप्त किए मान लिया, और गणित और अंग्रेजी में प्राप्त किए अंकों का योग तीस है। गणित के अंक प्लस अंग्रेजी के अंक, अंग्रेजी के अंक कितने हैं मिला करके तीस। गणित के अंक यहां पर अगर मैं x लिख दूं तो x प्लस अंग्रेजी के अंक आप डायरेक्ट लिख सकते हो तो डायरेक्ट भी लिख देना, मैं सिस्टमेटिक करके दिखा रहा हूं आपको। और यहाँ के हिसाब से अंग्रेजी के अंक कितने आ जाएंगे आपके, अंग्रेजी के अंक आपके पास आ जाएंगे, ये x जब उधर जाएगा तीस माइनस एक्स, ठीक है। तो आप डायरेक्ट लिखना चाहो डायरेक्ट लिख लो कि गणित के अंक x हैं और अंग्रेजी के डायरेक्ट भी लिख सकते हो तीस माइनस एक्स है। डायरेक्ट नहीं लिखना चाहो तो आप सिस्टमेटिक समझ सकते हो कि कैसे आए कि गणित के अंक और अंग्रेजी के अंक का योग तीस था, गणित के अंक हमने x मान लिए तो ये उधर जाएगा तो तीस माइनस एक्स हो जाएगा। ये हमने सिस्टमेटिकली लिख दिया। अब इन दोनों के बाद क्या बोला है इसने, इसने बोला है कि गणित में दो अंक अधिक मिले और अंग्रेजी में तीन अंक कम मिले तो क्या सिचुएशन होएगी। तो पहले हम गणित में दो अंक अधिक लेते हैं, तो आप लिखोगे यदि गणित में दो अंक अधिक मिले तो गणित के अंक कितने हो जाएंगे? दो अंक ज्यादा लो भाई, x अंक मिले थे, मान लो दो और मिलते, दो और मिलते तो x प्लस दो हो जाते, और क्या, दो ज्यादा कर दिए, जोड़ दिए दो और, ठीक है। और इसने बोला कि अंग्रेजी में तीन अंक कम मिले होते, तो आप सेम चीज, यदि अंग्रेजी में तीन अंक कम मिले तो अंग्रेजी के अंक कितने हो जाएंगे? अंग्रेजी के अंक बनेंगे, देखो तीस माइनस एक्स तो थे, तीन कम कर लो, तीन कम कर दिया, माइनस तीन कर दिया, दो बढ़ाना था प्लस दो कर दिया, तीन कम करना था माइनस तीन कर दिया, तीस में से तीन जाएंगे तो बचेंगे यहाँ सत्ताईस और माइनस एक्स अपनी जगह पर है, ये हमारा बच गया। तो गणित के अंक और अंग्रेजी के अंक नए वाले मिल गए हमारे को। आगे इसके बोला है उनके अंकों का गुणनफल दो सौ दस होता, इन दोनों अंकों का गुणनफल दो सौ दस कर दो, तो x प्लस दो का गुणनफल और सत्ताईस माइनस x का गुणनफल दो सौ दस के बराबर बोला है कि जब गणित और अंग्रेजी के अंक बदल दिए तो अंकों का गुणनफल दो सौ दस होगा, उनके द्वारा दोनों विषयों में प्राप्त अंक ज्ञात कीजिए, आराम से निकल जाएगा अगर हम इस समीकरण को हल कर लें। हल करने के लिए क्या करना पड़ेगा, गुणा करोगे इसको, तो x गुणा सत्ताईस, सत्ताईस एक्स हो जाएगा, x गुणा x माइनस का एक्स स्क्वायर होगा, दो गुणा सत्ताईस चौवन और दो गुणा x माइनस का दो एक्स बराबर में दो सौ दस। एक तरफ ले लो सब कुछ, एक तरफ लेने से पहले आप एक काम करो, इसको और इसको सॉल्व करते हुए लिख लो, ये दोनों मिलकर के पच्चीस एक्स हो जाएंगे, माइनस का एक्स स्क्वायर प्लस में चौवन और बराबर में दो सौ दस। राइट साइड में ले जाओ सब कुछ, राइट साइड में लेके जाओगे दो सौ दस माइनस पच्चीस एक्स, उधर जाकर के प्लस का एक्स स्क्वायर, ये उधर जाकर के चौवन आ जाएगा। तो जरा थोड़ा बहुत सॉल्व करें, ये तो एक्स स्क्वायर है, चलो तो ऐसे कैसे लिख दो, माइनस का पच्चीस एक्स हो तो ऐसे कैसे लिख दो, दो सौ दस में से चौवन को माइनस करते हुए लिखना पड़ेगा, कितना आएगा, ये बनता है एक सौ छप्पन। ये हमारी फाइनली इक्वेशन आ गई जिसको सॉल्व करके हम आगे x का मान निकाल सकते हैं। सिंपल सी इक्वेशन है, ज्यादा कुछ मुश्किल बात नहीं है। लेकिन अब इसको गुणनखंड विधि से कर लेंगे। हालांकि अपन गुणनखंड विधि से करने के लिए गुणनखंड इस तरह के करने हैं कि जोड़ने और घटाने पर तो माइनस का पच्चीस आए। मैं लिख देता हूं एक बार कि जोड़ने या घटाने पर माइनस पच्चीस चाहिए और गुणा करने पर एक सौ छप्पन चाहिए। अब एक सौ छप्पन तो एक बड़ी संख्या है, एकदम से दिमाग में आना थोड़ा मुश्किल है ये गुणनखंड। तो एक काम करो, अगर एकदम से दिमाग में नहीं आ रहा तो एक सौ छप्पन के गुणनखंड कर लो।
एक सौ छप्पन को यहाँ पर तोड़ के देख लो कितना बनता है। सबसे पहले तो दो का भाग दे दो यहाँ, सात और ये आठ आ जाएगा। फिर से दो का दे दो, तीन और ये नौ हो जाएगा। अब यहाँ पर तीन का जा रहा है, तेरह आ रहा है और तेरह का जा रहा है, एक आ रहा है। तो ये बन गया दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तेरह, ठीक है। अब चेक करो, एक सौ छप्पन तो चलो मिल गया, पच्चीस कब कब मिल सकता है। कॉम्बिनेशन लेके देखते हैं, एक बार तो इन दोनों का कॉम्बिनेशन लेते हैं और एक बार इसको लेके देखते हैं। ये अलग तेरह काफ़ी बड़ा है, अकेला लेना ही ठीक है। दो दूना चार, चार तिया बारह, ये तो मिल रहा है बारह और ये है तेरह, और बारह और तेरह का टोटल कितना हो जाएगा पच्चीस। माइनस प्लस को हम एडजस्ट कर लेंगे, क्योंकि हम माइनस का बारह और माइनस का तेरह ले लेंगे तो माइनस का पच्चीस हो जाएगा, और माइनस माइनस प्लस भी हो जाता है गुणा में, तो गुणा में पॉजिटिव भी मिल जाएगा। तो आप अगर इसको गुणनखंड करो तो ये मिलेगा एक्स स्क्वायर माइनस का बारह एक्स माइनस का तेरह एक्स और प्लस का एक सौ छप्पन बराबर में जीरो। ये गुणनखंड कर लिया हमने। अब इन दोनों में से कॉमन आएगा, इन दोनों में से कॉमन आएगा, इसमें से तो x कॉमन आ रहा है, x माइनस बारह हो जाएगा, इसमें से माइनस का तेरह कॉमन आ रहा है, ये साइन हमेशा यहाँ वाला आता है, तो ये भी x माइनस बारह ही हो जाएगा। तेरह में जब इसका, इसमें जब तेरह का भाग देते हैं तो बारह बचता है, और माइनस बाहर लिया है इसलिए अंदर का साइन चेंज हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। अब दोनों जगह सेम आ गया मतलब ठीक है, तो आप इसको लिख दो x माइनस बारह और x माइनस तेरह बराबर में जीरो, ठीक है। एक बार आप x माइनस बारह को जीरो के इक्वल करोगे और एक बार x माइनस तेरह को जीरो के इक्वल करोगे, तो एक आंसर तो आ रहा है बारह अंक और एक आंसर आ रहा है तेरह अंक। दोनों की सही सही संभावना है, कोई दिक्कत नहीं है। दो आंसर आ रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मतलब गणित के अंक दो हो सकते हैं, या तो बारह आए होंगे या तेरह आए होंगे। अगर गणित के अंक मिल गए हमारे को तो फिर अंग्रेजी के अंक बता सकते हैं हम लोग तीस माइनस एक्स से। तो यहां आप लिखोगे गणित के अंक अगर बारह है तो अंग्रेजी के अंक कितने होंगे उस केस में, तीस माइनस बारह मतलब अठारह। और दूसरी सिचुएशन कि गणित के अंक अगर तेरह है तो अंग्रेजी के अंक उस केस में होंगे तीस माइनस तेरह मतलब सत्रह। तो दो कॉम्बिनेशन बन गए, या तो गणित के अंक बारह और अंग्रेजी के अठारह आए होंगे, या फिर गणित के अंक तेरह और अंग्रेजी के सत्रह आए होंगे। इन दो कॉम्बिनेशन की मदद से ये सॉल्व हो सकता है, मतलब ये पॉसिबिलिटी क्रिएट हो सकती है। दो आंसर हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ये दोनों आंसर है इसके, ठीक है। अब इसी तरह से हम करते हैं अगला प्रश्न, छठा नंबर देखो।
अब ये काफी आसान सा क्वेश्चन है, डायग्राम बनाओगे आराम से हो जाएगा। ध्यान से देखें, एक आयताकार खेत का विकर्ण उसकी छोटी भुजा से 60 मीटर अधिक लंबा है। यदि बड़ी भुजा छोटी भुजा से 30 मीटर अधिक हो तो खेत की भुजाएं ज्ञात कीजिए। सिंपल सा है, आप डायग्राम बना लो, आराम से आ जाएगा आपको। ये मैं एक आयत बना रहा हूं, इस आयत का बन जाएगा विकर्ण इस तरह से, ये विकर्ण हो गया आयत का। इसमें छोटी भुजा कौन सी है, ये सारा का सारा केस छोटी भुजा पे ही डिपेंड है, क्योंकि विकर्ण उसकी छोटी भुजा से 60 मीटर अधिक लंबा है, तो छोटी भुजा होगी तो विकर्ण आएगा। तो हम छोटी भुजा को ही x मीटर अज्यूम कर लेंगे कि छोटी भुजा x मीटर है। तो अब विकर्ण निकालने में कोई दिक्कत नहीं है, विकर्ण उससे 60 मीटर अधिक है, तो ये x प्लस साठ मीटर का विकर्ण हो गया, ठीक है। और बड़ी भुजा भी छोटी भुजा पे डिपेंड है, बड़ी भुजा छोटी भुजा से 30 मीटर अधिक है, तो ये बड़ी भुजा है, ये छोटी से 30 मीटर ज्यादा कर दो, x प्लस तीस कर दो इसको, ये आ गया हमारे पास। अब हमेशा जान लो कि अगर आपका कोई राइट एंगल ट्रायंगल है, समकोण त्रिभुज बन रहा है, क्योंकि आयत में समकोण त्रिभुज ही बनता है, ये विकर्ण अगर लगा दिया आपने तो, अगर समकोण त्रिभुज बन रहा है तो दुनिया में एक ही तरीका है, पाइथागोरस थ्योरम। पाइथागोरस प्रमेय जब आप लगाओगे तो अपने आप समीकरण बन जाएगी। पाइथागोरस प्रमेय बहुत जबरदस्त चीज है अपने आप में। तो आप लिखोगे यहाँ कि पाइथागोरस प्रमेय से क्या रिजल्ट मिलेगा, ये मिलेगा कर्ण का वर्ग बराबर होता है आधार का वर्ग प्लस में ऊंचाई का वर्ग, ठीक है। कर्ण का वर्ग, कर्ण मतलब x प्लस साठ का वर्ग बराबर आधार मतलब ये x प्लस तीस का वर्ग प्लस में ये ऊंचाई मतलब x का वर्ग। अब जरा इसको सॉल्व कर लें तो होल स्क्वायर खोलना पड़ेगा, a square plus b square plus two a b, ये आएगा a square plus b square plus two a b और ये एक्स स्क्वायर, ठीक है। जरा इसको कैंसिल आउट करो, ये और ये कैंसिल आउट हो गया, और क्या बनेगा ये, ये बनेगा अपने पास साठ का स्क्वायर हो गया छत्तीस सौ प्लस में छः दूनी बारह, एक सौ बीस एक्स बराबर में तीस का स्क्वायर होगा नौ सौ प्लस में तीन दूना साठ एक्स और प्लस में एक्स की घात दो। इसको थोड़ा हल कर लेते हैं, आराम से समीकरण आ जाएगी हमारे पास में। सब कुछ राइट साइड में लेके चले जाओ तो ये बन जाएगा जीरो बराबर नौ सौ प्लस में साठ एक्स प्लस में एक्स स्क्वायर, और ये दोनों इधर आएंगे तो माइनस का छत्तीस सौ और माइनस का एक सौ बीस एक्स आ गया। ठीक है, इसको थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं। सॉल्व करेंगे तो ये बनेगा अपने पास में एक्स स्क्वायर, साठ एक्स में से एक सौ बीस एक्स जाएंगे तो माइनस का साठ एक्स आ जाएगा, नौ सौ में से छत्तीस सौ जाएंगे तो माइनस का सत्ताईस सौ आ जाएगा और बराबर में जीरो आ गया। ये हमारा समीकरण बन गया जिसको हल करके हम आगे का आंसर निकाल सकते हैं। अब ये काफी ज्यादा बड़ा आ गया, काफी ज्यादा बड़ा मतलब सत्ताईस सौ और साठ, सत्ताईस सौ को तोड़ना पड़ेगा, मतलब गुणा करने पर तो माइनस का सत्ताईस सौ आया और जोड़ने या घटाने पर साठ आए, ये काफी बड़ी सी संख्या आएगी। अब बड़ी सी संख्या आएगी तो ऐसे सॉल्व करना थोड़ा मुश्किल लगे अगर, तो फिर आप इसको श्रीधराचार्य सूत्र से भी कर सकते हो, एक ही बात है। और गुणनखंड विधि से अगर आपको आसानी से हो रहा है तो गुणनखंड विधि से कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो मेरे ख्याल से यहाँ पर थोड़ा सा हम गौर करें तो डायरेक्ट ही हो जाएगा। सत्ताईस, नौ तिया सत्ताईस होता है, नौ में से तीन जाएगा तो छः बचेगा। आप थोड़ा सा भी गौर करो ना तो डायरेक्ट मुझे इसके गुणनखंड समझ आ रहे हैं। माइनस का नब्बे एक्स, माइनस का साठ लाना है तो माइनस का नब्बे और प्लस का तीस कर लो, और नौ तिया सत्ताईस भी आ गया माइनस का। ये आप आराम से ब्रेक कर दिए इसको, बहुत आसान सा ही था। जीरो हटा के सोचा मैंने, बस ये माइनस का छः और ये सत्ताईस लगा करके सोचा और जीरो फिर लगा दिया, अपने आप आंसर आ गया। ठीक है, आगे बढ़े, आगे सेम इन दोनों में से कॉमन लोगे, इन दोनों में से कॉमन लोगे, क्या आएगा कॉमन? कॉमन आएगा इन दोनों में से x, बनेगा x माइनस नाइन्टी, प्लस में इन दोनों में कॉमन आएगा तीस, x माइनस नाइन्टी आएगा, क्योंकि सत्ताईस को तीन से भाग दोगे तो नौ ही आता है। ये बनेगा x माइनस नब्बे और x प्लस तीस बराबर में जीरो। ये आ गया x माइनस नब्बे को जीरो करोगे और एक x प्लस तीस को जीरो करेंगे, x का मान नब्बे मीटर आ गया यहाँ से, और यहाँ से x का मान माइनस का तीस आ रहा है, जो कि काम का नहीं है। क्यों? क्योंकि लंबाई है, लंबाई चौड़ाई जो भी है ऋणात्मक नहीं हो सकती ना, धनात्मक ही लेनी पड़ेगी, तो नब्बे ही लेना पड़ेगा आपको। अब जब ये नब्बे लेना पड़ेगा तो ये चौड़ाई तो नब्बे आ गई इसकी, चौड़ाई आपकी नब्बे मीटर आ गई, लंबाई इसके हिसाब से इसने लिखा है x प्लस तीस, मतलब तीस ज़्यादा लेना है, तो x प्लस तीस मीटर के हिसाब से नब्बे प्लस तीस एक सौ बीस मीटर आ गई। ये दोनों चीज़ें हमने निकाल ली, लंबाई और चौड़ाई इसकी, ये दोनों भुजाएं हो गई इसकी। ठीक है, तो ज़्यादा मुश्किल नहीं था, आपको सिंपल डायग्राम बना करके शांति से सोचना था, उसके हिसाब से पाइथागोरस प्रमेय लगानी थी और आंसर आ जाएगा। जब भी आपका समकोण त्रिभुज वाली सिचुएशन क्रिएट हो रही हो किसी भी प्रश्न में, किसी भी प्रश्नावली के प्रश्न में, इसमें ही नहीं किसी भी प्रश्नावली के प्रश्न में कहीं भी आपको समकोण त्रिभुज दिख रहा है तो ये मान के चलो कि पाइथागोरस थ्योरम लगेगी ही लगेगी। मोस्टली ऐसा होता है, मोस्टली पाइथागोरस थ्योरम लगती ही लगती है। तो ये बहुत ही कमाल की थ्योरम है ये, जो बहुत सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करने में काम आती है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। सेवेंथ है, दो संख्याओं के वर्गों का अंतर 180 है और छोटी संख्या का वर्ग बड़ी संख्या का 8 गुना है, दोनों संख्याएं ज्ञात कीजिए। अब यहां पर दोनों संख्याओं को मानना ही पड़ेगा एक्स और वाई, डायरेक्ट करने का कोई उपाय नहीं नजर आ रहा, क्योंकि अगर इसने ये बोला होता दो संख्याओं का योग 180 है या सिंपल अंतर 180 है, तो एक को मान करके दूसरे को अज्यूम कर लेते उसी के हिसाब से, एक्स में ही चला लेते। लेकिन यहाँ केवल एक्स में चलाना मुश्किल है, आपको इसको दोनों में मानना पड़ेगा। आपको लिखना पड़ेगा कि माना दो संख्याएं एक्स एवं वाई हैं, मान लेते हैं कि x बड़ी है y से, ऐसा मान लेते हैं हम, है ना, x बड़ा है y से, तो दो संख्याओं के वर्गों का अंतर 180 है। वर्गों का अंतर 180 का मतलब हो गया x का वर्ग करो, y का वर्ग करो और अंतर करो तो ये 180 आता है। ये हमें दे रखा है। आगे क्या बोला, छोटी संख्या का वर्ग, छोटी संख्या कौन सी है इसमें, y, तो छोटी संख्या का वर्ग मतलब y का वर्ग बड़ी संख्या का 8 गुना है। बड़ी संख्या कौन सी है, x, उसका 8 गुना कर दो। ये थोड़ा x और y में ध्यान रखना, ये उल्टा मत कर देना, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है। बड़ी संख्या का वर्ग, सॉरी छोटी संख्या का वर्ग बड़ी वाली से 8 गुना आ रहा है, तो उस हिसाब से लिखा। ये हमारी समीकरण नंबर 1 है, ये समीकरण नंबर 2 है। आप इसको बनाओगे तो द्विघात ही, लेकिन शुरुआत में दो वेरिएबल लेने पड़े x और y। आगे अगली लाइन में काम अपना कंप्लीट हो जाएगा। यहां से y स्क्वायर का मान उठा करके बस अपने को यहां रखना है, इतना सा काम है। रखेंगे अगर यहां पर एक्स स्क्वायर माइनस आठ एक्स बराबर एक सौ अस्सी, ये हमारी समीकरण आ गई। इसको हम अब आगे सॉल्व कर सकते हैं। सॉल्व करने के लिए आप इसको पहले एक तरफ लोगे और फिर जो भी मेथड आप यूज लेना चाहो वो यूज ले सकते हो। तो एक तरफ लेंगे तो ये क्या बन जाएगा, मैं इधर कर देता हूँ, x square minus eight x minus one eighty is equal to zero, ये बन जाएगा। अभी भी यहाँ पर गुणनखंड करना इतना आसान नहीं है, क्योंकि जोड़ने और घटाने पर वो तो माइनस का 8 चाहिए, गुणा करने पर 180 चाहिए, और 180 बड़ा नंबर है, एकदम से दिमाग में आता नहीं है। तो एक काम करते हैं, 180 के गुणनखंड कर लेते हैं। यहाँ पर अगर 180 के गुणनखंड करें तो कितना बनेगा, 2 आएगा 90, ये आएगा 45, फिर अब यहाँ पे 3 का भाग जा रहा है 15, फिर से 3 का जा रहा है 5 और 5 का जा रहा है 1। तो क्या बनेगा ये, 2 गुणा 2 गुणा 3 गुणा 3 गुणा 5। जरा इसके थोड़े से कैलकुलेशन चेक करते हैं। तो अगर इन तीनों को लें तो 3 दूना 6 दूनी 12 आ रहा है, और इन दोनों को लें तो 5 तिया 15 आ रहा है। 12 और 15 के जोड़ने या घटाने में माइनस आठ तो नहीं आएगा, कुछ और कॉम्बिनेशन लेना पड़ेगा। कुछ और में एक काम करो, इन दो को लो, 3 तिया 9 और 5 दूना 10 दूना 20, 9 और 20 के कॉम्बिनेशन से भी नहीं बन रहा, तो थोड़ा और बढ़ाते हैं, इनको लो, तीन तिया नौ और नौ दूनी अठारह और पांच दूना दस, अठारह और दस के कॉम्बिनेशन से 180 बन जाएगा और आगे काम हो जाएगा हमारा। तो हम क्या लिखेंगे इसको, इसको आप लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर माइनस का आठ के लिए आप माइनस का अठारह और प्लस का दस ले लो, तो माइनस का अठारह एक्स प्लस का दस एक्स और माइनस का एक सौ अस्सी बराबर जीरो। अगर आप ये गुणनखंड डायरेक्ट आपके दिमाग में आ रहा है तो बहुत अच्छी बात है, कहीं कोई दिक्कत ही नहीं है, फिर तो आपका फास्ट हो जाएगा, ये रफ का काम करना ही नहीं पड़ेगा। अगर डायरेक्ट दिमाग में नहीं आ रहा है ये गुणनखंड कि हम किस तरह से तोड़ें इसको, तो फिर आप इस तरह से करो और इससे आप आराम से चेक कर सकते हो एक एक करके, ठीक है। अब यहां पर शुरू के दो में से x कॉमन आ रहा है और लास्ट के दो में से 10 कॉमन आ रहा है। x कॉमन लेंगे तो क्या बनेगा, x माइनस अठारह, और इन दोनों में से 10 कॉमन लोगे तो अगेन x माइनस अठारह ही बचेगा, बराबर में जीरो है। अब एक तो x प्लस दस आ गया और एक x माइनस अठारह है और बराबर में जीरो है, तो इसको जीरो के इक्वल करोगे और इसको जीरो के इक्वल करोगे तो ये बन जाएगा x का मान माइनस का दस, ये बन जाएगा x का मान प्लस का अठारह। ये दो आंसर आ जाएंगे इसमें, ठीक है। अब ये दो आंसर अगर यहां पर आ गए हैं तो ये हम ले सकते हैं क्या x का मान, ये एक चेक करने वाली बात है। माइनस का दस ले सकते हैं क्या, इसमें रख के देखो, अगर यहाँ आपने माइनस का दस रखा तो ये माइनस का अस्सी हो जाएगा, आठ गुणा माइनस का दस। माइनस का अस्सी किसी की संख्या के वर्ग के बराबर नहीं हो सकता, क्योंकि किसी भी संख्या का वर्ग ऋणात्मक नहीं हो सकता, और ये रखने पर वर्ग ऋणात्मक हो रहा है, समीकरण दो को संतुष्ट नहीं कर पा रहा है ये, इसलिए ये तो संभावना है ही नहीं। तो संभावना क्या है, x का मान क्या होगा अठारह, x का मान अगर अठारह है तो अब समीकरण नंबर दो से आप y का मान निकाल लो। तो समीकरण नंबर दो पर हम वैल्यू रखेंगे और y का मान निकलेगा, क्या निकलेगा देखो, y स्क्वायर बराबर आठ एक्स है, तो y स्क्वायर बराबर आठ गुणा x का मतलब अठारह, तो y स्क्वायर बराबर हो गया एक सौ चौवालीस, तो y आएगा प्लस माइनस अंडर रूट में एक सौ चौवालीस, जो कि होता है प्लस माइनस बारह के बराबर। तो y के दो मान संभव है, तो क्या क्या कॉम्बिनेशन बना, एक तो कॉम्बिनेशन बना अठारह और बारह संख्या ऐसी हो, या फिर अठारह और माइनस बारह संख्या ऐसी हो। अठारह तो ऋणात्मक नहीं हो सकता, लेकिन बारह तो ऋणात्मक भी हो सकता है, क्योंकि वो दोनों समीकरणों को संतुष्ट कर रहा है। तो दो कॉम्बिनेशन संभव है, x का मान अठारह और y का मान बारह या माइनस बारह, दोनों ही चलेंगे y के मान तो, ठीक है। तो मेरे ख्याल से इसमें कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। अब आपको थोड़ा ध्यान से, कभी-कभी ऐसा भी होता है कि हमें दो संख्याएं माननी पड़ती हैं या दो वेरिएबल्स मानने पड़ते हैं x और y, लेकिन वो घूम फिर करके एक में कन्वर्ट हो जाएगा एक दो लाइनों के बाद में, तो उसकी टेंशन नहीं लेनी। ऐसा नहीं समझना कि ये तो हम पिछले वाली प्रश्नावली में तीसरी चैप्टर में अज्यूम करते थे दो चीजें, तो x और y, इसमें नहीं करेंगे, ऐसा नहीं है। इसमें भी कर सकते हैं कुछ जगहों पर, और उसके बाद वो एक में ही कन्वर्ट हो जाएगा, इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको, ठीक है। चलिए आठवां देखते हैं, एक काफी अच्छा क्वेश्चन है एट्थ वाला। एक रेलगाड़ी एक समान चाल से 360 किलोमीटर की दूरी तय करती है। यदि यह चाल 5 किलोमीटर प्रति घंटा अधिक होती तो वह उसी यात्रा में एक घंटे का कम समय लेती। रेलगाड़ी की यात्रा चाल ज्ञात कीजिए। अब ये तो जाहिर सी बात है कि चाल अगर अधिक करोगे तो समय कम लेगी, है ना। तो दो सिचुएशंस हैं, दो कौन कौन सी सिचुएशन है मैं यहां बनाता हूं, देखो ध्यान से। सबसे पहली सिचुएशन तो यह है कि पहली बात तो आप दूरी लिख लो, दूरी फिक्स है अपनी 360 किलोमीटर, दूरी फिक्स है। अब चाल की बात करें तो चाल एक बार मान लो x kilometre प्रति घंटा, मान लो चाल ये है, उसने बोला है ना एक समान चाल से चल रही है और पूछा भी रेलगाड़ी की चाल ही है, तो वही हमें मानना पड़ेगा, चाल हमने x kilometre प्रति घंटा मान ली। इसके बाद की कहानी क्या है, दूरी हमारे पास है, चाल हमारे पास है, तो जाहिर सी बात है वो सूत्र लगेगा समय बराबर दूरी बटा चाल। मैं यहां लिखता हूं समय बराबर होता है दूरी बटा चाल के, तो ये वाला सूत्र लगाना है, तो जाहिर सी बात है इसमें तो कोई सोचने की बात ही नहीं है। समय बराबर दूरी बटा चाल, देखें जरा, तो समय भी निकाल ही लो। अब जब दूरी और चाल है तो समय बराबर दूरी बटा चाल के हिसाब से 360 बटे एक्स घंटे का समय लगेगा, इतने घंटे का समय लगेगा। एक सिचुएशन तो ये है। दूसरी सिचुएशन, ये तो बेसिक सी सिचुएशन है कि आ, सबसे इनिशियली ऐसा होता है। अब उसने चेंज क्या किया कि चाल को 5 किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ा दिया, चाल बढ़ाएंगे तो पहुंचने का समय कम हो जाएगा, दूरी तो उतनी ही है। दूसरी सिचुएशन क्या है, दूसरी सिचुएशन ये है कि दूरी तो उतनी ही है, दूरी अभी 360 किलोमीटर ही है, चाल चाल इस केस में x plus पांच किलोमीटर प्रति घंटा हो गई। पहले x थी, 5 किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ा दी, अधिक होती, ठीक है, तो वह उसी यात्रा में एक घंटे का कम समय लेती। अब इस समय एक घंटा कम लेगी है, तो पहले वाला समय, यात्रा का समय जो पूर्व समय है, पहले जो समय निकाला हमने उससे एक घंटा कम, मतलब माइनस एक, एक घंटा कम कर दिया। ये हमारा मेन है, इसी से समीकरण बनेगी। अब देखो यात्रा का समय, समय क्या होता है, दूरी बटा चाल, तो दूरी कितनी 360, चाल कितनी लोगे x plus पांच, बराबर में पहले समय कितना था 360 बटे x, वो तो हम निकाल के बैठे हुए हैं, और इधर माइनस का एक। अब आप यहां पर इसको इस तरफ ले लो, उससे क्या होगा कि 360 ऊपर ऊपर से कॉमन आ जाएगा आपके पास में, और फिर आगे सॉल्व हो जाएगा। जब भी इस तरह से ऊपर बड़ी सी संख्या हो तो उसको कॉमन ले लिया करो। यहां मैंने इक्वल लगा दिया गलती से, माइनस एक है वो केवल। हाँ, तो इसको इधर ले ले रहे हैं, ये लेंगे तो ये बनेगा 360 upon x plus five minus three sixty divided by x is equal to minus one. तीन सौ साठ कॉमन ले रहे हैं, इस तरफ कर देता हूं, देखो ध्यान से। अगर 360 यहां से कॉमन लेते हैं तो क्या बचेगा, दोनों में से 360 कॉमन लेने के बाद एक बटे एक्स प्लस पाँच माइनस एक बटे एक्स यहाँ बचेगा और बराबर में माइनस एक है। एलसीएम लो, एलसीएम लोगे तो ये 360 तो यहाँ है ही, x गुणा x प्लस पाँच एलसीएम में आ जाएगा, ये इधर और ये x प्लस पाँच इधर और ये बराबर में माइनस एक, ठीक है। अब ये 360 तो है ही, ये x माइनस एक्स माइनस पाँच बटे अंदर गुणा कर लो इसको, x की घात दो और ये पाँच एक्स और ये बराबर में माइनस एक, कट गया x से x। और ऊपर कितना बना 360 गुणा माइनस पाँच, तीन सौ साठ को पाँच से गुणा करेंगे तो ये कितना आ रहा है 180, मतलब 1800 आ जाएगा माइनस का, और नीचे एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स है बराबर में माइनस एक है, माइनस से माइनस आप हटा लो तो इसको उधर ले जाएंगे, ये बनेगा हमारा 1800 बराबर में एक्स स्क्वायर प्लस में पाँच एक्स, इसको भी उधर ही ले लो, एक तरफ ही ले लो, तो एक्स स्क्वायर प्लस में पाँच एक्स माइनस अठारह सौ ये उधर जाएगा तो और बराबर में जीरो। ये हमारी समीकरण आ गई जिससे हम आगे आंसर निकालेंगे। अब ये काफ़ी बड़ी सी समीकरण है, बड़ा सा मान है, तो गुणनखंड विधि की जगह आप इस्तेमाल करो यहाँ पर श्रीधराचार्य सूत्र, ज़्यादा बेटर रहेगा। तो यहाँ श्रीधराचार्य सूत्र लगाने के लिए मैं ए का मान यहाँ पर ले लेता हूँ वन, बी का मान ले लेता हूँ मैं यहाँ पर पाँच और सी का मान ले लेता हूँ मैं अठारह सौ माइनस का। ए बी सी के मान यहाँ लिख लिए हैं। सूत्र यहाँ लगाएंगे तो क्या सूत्र है, x बराबर है minus b plus minus b square minus four A C का अंडर रूट और नीचे है टू ए। यहाँ अप्लाई करते हैं, जगह थोड़ी सी कम है लेकिन कोशिश करेंगे हो जाए। X बराबर माइनस बी का मतलब है माइनस का पाँच प्लस माइनस बी स्क्वायर का मतलब है पाँच का स्क्वायर करेंगे और माइनस में फोर ए का मतलब है एक, सी का मतलब है माइनस अठारह सौ और भाग देंगे टू ए का, टू ए, ए का मतलब है एक, तो ये कितना बनेगा x बराबर माइनस का पाँच प्लस माइनस पाँच का वर्ग होता है पच्चीस, माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, ये हो जाएगा बहत्तर सौ और डिवाइड में आएगा दो, तो ये आ रहा है माइनस का पाँच plus minus seven two two five का अंडर रूट और नीचे टू है। सेवन टू टू फाइव का अंडर रूट कितना होता है, ये होता है पिचासी और डिवाइड में टू आ जाएगा। 85 का स्क्वायर होता है सेवन टू टू फाइव। अब यहाँ पर x के दो मान निकलेंगे, एक तो प्लस साइन के साथ में और एक माइनस साइन के साथ में। मैं इधर कर देता हूं, तो एक बार प्लस साइन के साथ माइनस का पाँच प्लस पिचासी बटे दो और एक माइनस का पाँच माइनस पिचासी बटे दो। जगह की थोड़ी शॉर्टेज है इसलिए मैं इस तरह से कर रहा हूं। अब यहाँ पर अस्सी बटे दो हो गया ये तो, अस्सी बटे दो मतलब 40 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से रेलगाड़ी चल रही है। दूसरे वाले की बात करें तो माइनस का नब्बे बटे दो, जो कि माइनस का 45 आएगा, जो कि संभव नहीं है क्योंकि चाल कभी ऋणात्मक नहीं हो सकती, तो माइनस पैंतालीस तो संभव नहीं है, लेकिन x का मान 40 आ गया, मतलब ये जो रेलगाड़ी है वो 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही है, ये कंक्लूजन आया। तो बहुत सिंपल से क्वेश्चंस होते हैं, हमेशा ये वाले सूत्र से आगे बढ़ते हैं और मोस्टली समय में ही हेर फेर करके वो इक्वेशन बनाने को देता है। मोस्टली ऐसा होता है कि समय के हिसाब से इक्वेशन बनती है, तो इस चीज का थोड़ा ध्यान दें। जो जो सिचुएशंस यहाँ पर दे रखी होती हैं उनको साफ साफ सूत्र सूत्र शब्दों में आप लिख लिया करो, दूरी, समय, चाल, ये सब, और फिर इक्वेशन बना लिया करो, ठीक है। तो देखें अगला नाइन्थ वाला बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन है, देखिए।